मैं आगे बढ़ूंगी। मोदी सरकार में मंत्री हैं chirag paswan. एबीपी न्यूज से खास बातचीत में कह रहे हैं जातीय जनगणना तो होनी चाहिए, लेकिन इसके आंकड़े सार्वजनिक नहीं किए जाने चाहिए। आंकड़े सार्वजनिक अगर होंगे तो समाज में भेदभाव बढ़ेगा। सुनिए,
एनडीए सहयोगी दल जेडीयू ने जाति जनगणना का समर्थन किया और उन्होंने कहा कि हमने तो बिहार में जाति जनगणना कराई भी है और सरकार को चाहिए कि देशव्यापी जाति जनगणना करानी चाहिए। आपका क्या मत है?
मैं भी इसका पक्षधर हूँ और उस वक्त भी जब राज्य में इस विषय को लाया गया था उस वक्त भी अलग होने के बावजूद भी मैंने इसका समर्थन किया और मुझे लगता है कि बिहार एनडीए में कहीं इस बात को लेकर किसी के भी मन में कोई संदेह नहीं है। बिहार भाजपा ने भी इसका समर्थन किया था और सबकी सहमति से, एक आम सहमति से ही बिहार में जाति आधारित जनगणना कराई गई। राष्ट्रीय स्तर पर भी मैं इस बात का पक्षधर हूँ। जनता दल यूनाइटेड मेरे मुख्यमंत्री जी की सोच के साथ मैं इस विषय पर मैं पूरी तरीके से सहमत होना चाहिए। कई बार कई सरकारें भारत के संघीय ढांचे में, राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, कई योजनाओं का निर्माण किसी एक पर्टिकुलर जाति को मुख्य धारा के साथ जोड़ने की सोच के साथ किया जाता है। ऐसे में उस जाति की आबादी कितनी है ये जानकारी मुझे लगता है सरकारों के पास होनी चाहिए ताकि उसके अनुपात में राशि आवंटित की जाए। कई बार माननीय न्यायालय किसी फलाना जाति की आबादी की भी मांग करता है और वो आंकड़े सरकार के पास नहीं होते। तो मैं मानता हूं कि सरकारों के पास कम से कम ये आंकड़े होने चाहिए जब उस पर्टिकुलर जाति को मुख्य धारा के साथ जोड़ने की सोच के साथ आप कार्य करना चाहते हैं तो ये आंकड़े कम से कम सरकारों के पास होने चाहिए।
लेकिन आपको लगता नहीं कि इससे सामाजिक विघटन भी होगा क्योंकि समाज
इसीलिए मैं सामाजिक तौर पे इसको सार्वजनिक करने का मैं पक्षधर नहीं हूँ। मैं मानता हूँ कि आंकड़े सिर्फ सरकार के पास होने चाहिए, योजनाओं की ड्राफ्टिंग में इसका लाभ होगा। बट हाँ, जब सार्वजनिक होते हैं तो कई बार उससे भेदभाव बढ़ता है। आप जाति के अलावा आप परसेंटेज वाले हो जाते हैं कि अरे आप इतने परसेंट वाले, हम इतने परसेंट वाले, तो ये डिवाइड आ जाता है जनता के बीच में। मैं आ, मैं इसका पक्षधर नहीं हूँ कि इसको सार्वजनिक किया जाए, बट सरकार के पास ये ज़रूर होने चाहिए।
तो फिर जाति जनगणना कराने के पीछे का क्या तात्पर्य रहे?
जैसा मैंने कहा कि सरकार जब योजनाएं बनाती हैं, आप किसी पर्टिकुलर योजना में आप कोई राशि आवंटित करते हैं तो आपके पास उसकी आबादी कितनी है ये पता होगा, तभी तो उसके अनुपात में आप राशि आवंटित करेंगे ना। तो ये योजनाओं के निर्माण में मुझे लगता है कि ज़रूर इसका लाभ होगा। कहाँ पे इस आबादी की कितनी जनसंख्या रह रही है, क्या ये तमाम डेटाज आपके पास होंगे तो इसको, इन योजनाओं को धरातल पर उतारने में ही सरकारों को लाभ मिलेगा।
बड़ी बात कहते हुए यहां पर chirag paswan, जातिगत जनगणना तो हो लेकिन आंकड़े सार्वजनिक ना किए जाएं, सिर्फ सरकार के पास ही रहें ये आंकड़े, ये कह रहे हैं chirag paswan.